नहीं, हमें कोई दावा नहीं करना है, लेकिन अगर ये अधिकार आया है तो सही है उसके लिए।
और ये कि जो अधिकार है बहनों का वो बहनों को मिलना चाहिए और जो बेटियों का है बेटियों को भी मिलना चाहिए और भाइयों का अधिकार तो भाइयों को ही मिलना चाहिए।
यूसीसी कानून लागू हुआ है, ये बहुत अच्छा है, सबके लिए समान है, होना भी चाहिए।
और जो हॉस्पिटल ये एबॉर्शन करते हैं उनके ऊपर भी कानून सख्त लाना चाहिए, सख्त लाना चाहिए कानून की ऐसा ना हो।
ये जो कानून आया यूसीसी, सिर्फ आप एक पार्ट को मत देखिए, इससे क्या है ना, जो मुस्लिम महिलाएं हमारी बहनें हैं, हमारी बेटियां हैं, उनको पूरा अधिकार मिलेगा जैसे हमारी हिंदू बहनों को अधिकार है।
नमस्कार, मैं हूं आदित्य द्विवेदी और इस वक्त हम हैं उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में। देहरादून में UCC Bill पास हो गया है, यानी कि समान नागरिक कानून एक पास कर दिया गया और उसके बाद ये देश का पहला प्रदेश बन गया है जहां पर अब एक कानून चलेगा। इसको स्वीकृत के लिए राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा, उससे पहले राज्यपाल उस पर अपनी मुहर लगाएंगे, फिर ये कानून का रूप लेगा और उसके बाद इस प्रदेश में ये कानून सख्ती के साथ लागू किया जाएगा। इसमें सबसे ज़्यादा अधिकार यदि किसी को दिए गए हैं तो महिलाओं को दिए गए हैं। महिलाएं काफ़ी खुश हैं और इस वक्त जब हम डिबेट कर रहे हैं तो हम आप देख सकते हैं यहाँ पर महिलाएं काफ़ी संख्या में आई हुई हैं, बढ़ चढ़ कर हिस्सा भी ले रही हैं। और उत्तराखंड की खासियत रही है कि महिलाओं ने कोई आंदोलन रहा हो, चाहे चिपको आंदोलन इंदिरा गांधी के समय रहा हो या फिर उत्तराखंड अलग राज्य बनाने की मांग की गई हो, तो महिलाओं ने आगे वाली पंक्ति में बढ़ करके अपना सब कुछ न्यौछावर करने का दम रखा है और तमाम बलिदानियों में महिलाओं का नाम शामिल है। इस वक्त हम सबसे पहले जब अपनी डिबेट शुरू कर रहे हैं तो पहाड़ की आवाज़ क्या है, यहाँ की महिला क्या कहना चाहती है। सबसे पहले सबसे बुजुर्ग महिला हमें अपनी माता सी दिख रही है, माता समान, आपसे समझना चाहेंगे, महिलाओं को बहुत अधिकार दे दिए गए हैं यूसीसी में, ये जो नया कानून आपकी विधानसभा में पास हुआ है, क्या कहना चाहेंगी आप?
हमें तो कोई अधिकार नहीं मिला आज तक अभी। अब बुढ़ापा क्या करेंगे अधिकार।
भाई इनका ये कहना है पूरी जिंदगी तो चली गई, अब जो बची है वो बोनस में है और उसमें अब वो क्या अधिकार लेंगी, किस तरह के अधिकार लेंगी, ये काम बहुत पहले होना चाहिए था। बड़ा गंभीर बात आपने कही है, बहुत पहले कानून लागू होना चाहिए था, लेकिन आप तो इस अधिकार के फायदे ले पाएंगी, अभी तो आप इसी पीढ़ी में हैं।
हाँ जी, हम बहुत खुश हैं इस अपने मुख्यमंत्री जी से कि जो इन्होंने कानून पास किया है, लड़का लड़की को सबको बराबर रखा है, सबको अधिकार दिया है कि पहले लड़के ही प्रॉपर्टी में हिस्सा लेते थे, आज हमारी बेटियां भी इस प्रॉपर्टी में हिस्सा ले सकती हैं।
बेटियां भी प्रॉपर्टी में हिस्सा ले सकती हैं। आप भी दावा करिए अपने मैके में कि हमको भी चाहिए माल अपने भाई के बराबर।
नहीं, हमें कोई दावा नहीं करना है, लेकिन अगर ये अधिकार आया है तो सही है उसके लिए। काफ़ी लोग ऐसे हैं जो पीड़ित हैं और उनको मिलना चाहिए ये अधिकार। जो कानून आया है ये ठीक है।
आपका मतलब है ज़रूरतमंदों को ये अधिकार मिलना चाहिए। जो तमाम जो ज़रूरतमंद नहीं होंगे वो नहीं भी मांगेंगे, भाई बहन का प्यार है वो मेंटेन भी रहेगा। रक्षाबंधन तो हर त्यौहार में आता है, तो वो रिश्ते ऐसा तो नहीं होगा कहीं टूटे कहीं ब्रेक हो, ऐसा कुछ?
देखो, ऐसा होने वाला हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है इसमें तो। पर यह है कि जो अधिकार है बहनों का वो बहनों को मिलना चाहिए और जो बेटियों का है बेटियों को भी मिलना चाहिए और भाइयों का अधिकार तो भाइयों को ही मिलना चाहिए, हमारा ये कहना है। और मम्मी पापा की ज़्यादा से ज़्यादा सेवा करनी चाहिए बेटों को, हमारा कहना यही है।
बड़ी बात कह रही हैं ये, जो बेटे सेवा नहीं करेंगे बेटी आगे होंगी, ठीक है ना, तो खट से अधिकार इधर आ जाएगा, पूरा माल इधर आएगा। क्या कहेंगी आप?
नहीं सर, इस ये जो ये जो कानून यूसीसी कानून लागू हुआ है ये बहुत अच्छा है, सबके लिए समान है, होना भी चाहिए।
कानून, यूसीसी कानून, हाँ,
इसमें ये ये नहीं होगा कि तू ही करेगा या मैं ही करूँगी, सब मिलके समान ही करेंगे।
जिसको ज्यादा हिस्सा चाहिए वो ज्यादा सेवा में भी लग जाएगा। हाँ, उसमें अब बेटा सेवा ज्यादा कर रहा है या बेटी? हाँ, क्या कहेंगे आप?
दोनों ही करेंगे तब सेवा। हाँ जी।
दोनों ही करेंगे। बेटियां तो वैसे भी आ, हमने देखा कि अच्छा, आप क्या कहना चाहेंगे?
सास ससुर के करेंगे। ये जो वो है सही है एक तरीके से।
अच्छा, पहले गलत क्या था ये बताइए।
सर लड़कों को जाती थी सारी संपत्ति, बेटियों को कुछ मिलता ही नहीं था।
अच्छा,
हाँ सही है।
यहाँ तो महिलाएं बहुत खुश नजर आ रही हैं। हम जहाँ चलते हैं आदमियों की तरफ, लड़के क्या कह रहे हैं, उनका क्या कहना है? क्योंकि इधर तो खुशहाली जरूरी है, वो तो स्वाभाविक सी है। जब उनको अधिकार दे दिए गए हैं, कानूनन राइट्स मिल गए हैं, हिंदू एक्ट में जो चीज़ें थी उनमें काफ़ी प्रोविजंस किए गए हैं, उसके बाद ये कानून लगाया गया है। एक सोच जो बाहर आई इस यूसीसी कानून के बाद, एक जो डर है कि परिवार टूटेंगे जब भाई बहन आपस में, चूंकि अभी तक तो हमारी हजारों साल की एक परंपरा चली आई है, उसमें इस तरह की कोई बातें नहीं रही हैं। मतलब लड़की की शादी कर दी, वो अपने ससुराल में अधिकार ले, लड़के यहाँ की प्रॉपर्टी में। आपका क्या कहना है?
जरूरी नहीं है कि परिवार टूटे। देखिए, प्यार से भाई अगर प्यार से अपनी बहन को देगा तो प्यार परिवार नहीं टूटेंगे, ठीक है। लेकिन अगर नहीं देता तो अधिकार पूरा महिला को होना चाहिए। जो नहीं देता भाई, भाई केयर नहीं करता कई बहनों की, नहीं करता, माँ माता पिता की भी केयर नहीं करता।
माता पिता की
तो बेटियां, बेटियों को अधिकार मिलेगा तो बेटियां कानूनी ले सकती हैं उनसे, पहले नहीं ले सकती थी।
हाँ, प्यार मोहब्बत से बातें हो सकती हैं।
धामी धामी सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद है कि ये जो उन्होंने कानून पास किया।
धामी सरकार को बहुत बहुत। हमारे साथ सामाजिक कार्यकर्ता और एक संगठन चलाने वाले राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश पांडे हैं। मुकेश, हम आपसे समझना चाहेंगे, आप तो युवा हैं, ये जो कानून आया है इसमें बहुविवाह पर भी रोक लगाई गई है कि एक बीवी के रहते दूसरी शादी नहीं हो सकती है, कैसा है? अच्छा कानून है?
बहुत अच्छा कानून है ये, थोड़ा सा पहले भी होना चाहिए, मगर सबसे पहले मैं आज जो ऐतिहासिक फैसला हमारी धामी सरकार ने लिया और पूरे भारत में सबसे पहला राज्य उत्तराखंड बन गया जो यूनाइटेड यूनिफॉर्म सिविल कोड जिसने लागू किया, उसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। इसमें देखिए बहुत सी कुरीतियाँ पहले से चली आ रही हैं और इसमें हमारे पहाड़ का बहुत नुकसान हुआ है। यूसीसी जो अब बना है उससे पहले कि मैं थोड़ा सा आपको देता हूँ, अभी हाल ही में एक धारचूला में हमारे यहाँ नाबालिग लड़कियों को कुछ बाहर के लोग जैसे बरेली से जो लोग आते हैं यहाँ काम करने या वैसे करने आते हैं, उन लोगों ने बहला फुसला के उनको नाबालिग बच्चों को लेके गए। उससे पहले यहाँ कानून है, मगर उसमें क्या है ना, उन लड़कियों के बारे में भी हम एक बात आपसे कहेंगे जो पहले से यहाँ पे गैर मतलब धर्म में शादियाँ कर लेती है, उनके साथ थोड़े दिन बाद तलाक का एक शब्द है उनके यहाँ पे, उसको छोड़ दिया, उसके बाद उनके साथ वो दुर्दशा होती है जो हम शब्दों में नहीं कह सकते हैं। उन बच्चों से जाके जब पूछो तो वो कहती हैं उसके पछताने के अलावा कुछ नहीं रहता, उनकी ज़िंदगियाँ बर्बाद हो जाती हैं। अब ऐसा कोई काम करने से पहले आदमी सौ बार सोचेगा, क्योंकि इसमें बहुविवाह का काम ही खत्म हो गया है।
बहुविवाह का काम ही खत्म हो गया है।
बिल्कुल सर,
किस तरह के फायदे भविष्य में आप देख रहे हैं?
हमें तो बहुत फ़ायदे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि सरकार ने जो फैसला लिया है वो बहुत ही अच्छा फैसला लिया है। मैं धामी जी को और उनकी कैबिनेट को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं अपनी तरफ से, जो जिसका इंतजार पिछले सत्तर सालों से कोई कई सरकारें आई हैं गई हैं, टालती रही, कुछ नहीं कर पाए, और धामी जी इस काम को कर पाए। हम उनके लिए बहुत बहुत आभारी हैं उनके। उत्तराखंड।
इसमें जो कांग्रेस सहित बाकी दल हैं भाजपा के अलावा, वो कहने साहब राजनीति कर रहे हैं। विधानसभा चुनाव से पहले कहा था कि हम यूसीसी लाएंगे, आगे सत्ता में, अब लोकसभा चुनाव के पहले लेके आए, अठारह महीने तक क्यों टालते रहे?
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि मैं पहले आपका आभार व्यक्त करूंगा आपके चैनल भारत का, द्विवेदी जी। आज इस प्रदेश के देवभूमि के अंदर तमाम इस प्रदेश के जो नागरिक हैं, बहनें हैं, भाई हैं, सब में खुशी का माहौल है। इस प्रदेश की देवभूमि से प्रदेश के मुख्यमंत्री महोदय को और देश के प्रधानमंत्री को हम लोग आभार व्यक्त करना चाहेंगे। कांग्रेस तो यूं ही उन्नीस सौ बावन से लेकर अब तक इस देश को बरगलाने और बांटने का काम करती रही। आज अगर डिसीजन और किसी को हक हकूक कोई दिलाने का नंबर आया, वह सिर्फ और सिर्फ मोदी सरकार है, वह इस प्रदेश की धामी सरकार है। और आज आप देख रहे हैं कि विपक्ष टूट टूट कर एनडीए के कुनबे में जुड़ रहा है। मोदी सरकार की पॉजिटिव विजन है, उस विजन को देखते हुए तमाम आज देखते हैं कि पूरे भारत में यह प्रदेश पहला प्रदेश बना है कि UCC Bill हमारे प्रदेश में आया है। गौ संवर्धन की बात करते हैं, इस राष्ट्र के अंदर यह पहला प्रदेश है। गौ माता के नाम से अगर कोई प्रदेश बना है पहला, वह देवभूमि उत्तराखंड बना है। इस प्रदेश की ओर से हम पुनः बधाई देंगे 2024 के लोकसभा आगामी चुनाव को लेकर यह प्रदेश नमन और सैल्यूट करता है मोदी को।
चलिए, ये मोदी को पूरा श्रेय दे रहे हैं, भाजपा को पूरा श्रेय दे रहे हैं। और हमारे साथ एक उस समाज, उस तबके से भी व्यक्ति खड़े हुए हैं जिनको यूसीसी से बाहर रखा गया, यानी कि अनुसूचित जनजाति, आप लोगों को बाहर रखा गया है। आप क्या कहना चाहेंगे?
सर अभी तो हमें बाहर रखा था, इससे हम सहमत हैं, सरकार हमें शामिल कर लेगी इसमें, बाद में शामिल कर लेगी हमें इसमें।
बाद में अच्छा, अभी जैसे बाहर आपको रखा गया है तो आप क्या आप क्या वजह मानते हैं? सरकार का तो कहना है कि आर्थिक रूप से पिछड़े हैं, इनके अपनी तमाम ऐसी प्राकृतिक और तमाम ऐसे ज़रूरतें हैं कि इनको बाहर रखा गया है ताकि इनको संरक्षण मिल सके। आपका क्या मानना है?
चलिए, ये आ, <laughs> नहीं बोल पा रहे हैं, खाली इतना कह रहे हैं कि फिलहाल हमें बाहर रखा गया, लेकिन भविष्य में और सरकार ने ये बात कही भी है कि ज़रूरत के मुताबिक इन लोगों को फिर शामिल किया जाएगा। फिलहाल इनको पिछड़े बहुत हैं इसलिए इनको शामिल नहीं किया। हाँ जी, आप कुछ कहना चाहते हैं?
मैं कहना चाहता हूँ कि आज तक उन्नीस सौ बावन से किसी भी सरकार ने हमेशा पिछड़ों को जो है बाहर रखा है, हर काम में बाहर रखा है, किसी भी चाहे मंदिर में, मस्जिद में, कहीं पे भी जाना हो, और जैसे अब भी बाहर रखा है, यानी वो इस जाति को हिंदुस्तान का नागरिक मानती ही नहीं है। उनकी प्रॉपर्टियों के बारे में है, उनको बेचने की अनुमति नहीं है, है? और अगर कोई प्रॉपर्टी में कब्जा कर ले या किसी प्रकार और कर ले, उनकी कोई सुनवाई नहीं है कहीं पर। तो ये सरकार तो मतलब पिछड़ों को तो ये चाहती कि इस संसार में रहे ना,
पिछड़े पिछड़े ही बने रहे, कुछ इस तरह की बात कर रहे हैं, गंभीर बात कर रहे हैं कि आखिरकार आज़ादी के 75 साल हो गए, ये क्यों पिछड़े हैं, क्यों अनुसूचित जाति में आते हैं, ये सब एक समान क्यों नहीं होते?
और वो पिछड़ा का पिछड़ा ही रहेगा हमेशा।
एक देश में एक कानून लागू हो सकता है, तो इन लोगों को अब तक उस मुख्य धारा से क्यों नहीं जोड़ा गया? आपसे समझना चाहेंगे, आप आप कुछ बोलना चाहेंगे? आपसे समझना चाहेंगे, तमाम ऐसी बातें आई हैं कि एक पत्नी के रहते दूसरी पत्नी नहीं रख सकते हैं। आप बहुत खुश हैं या समान प्रतिक्रिया देंगे, क्या कहेंगे इस बात से?
नहीं, हम बहुत खुश हैं जी। और वजह है कि शादी एक ही एक ही पत्नी से होनी चाहिए, है ना। बहु विवाह तो होने भी नहीं चाहिए। और हम धामी सरकार का जो है बहुत बहुत आभारी हैं कि वो you UCC bill लेके आए हैं, है ना।
अच्छा, इस एक एक पत्नी के मतलब सिर्फ एक पत्नी के साथ रह सकते हैं, कई नहीं हो सकती। इसके क्या कुछ फायदे? जी जी जी, आप समझना चाहेंगे।
जनसंख्या जो है नहीं बढ़ेगी, जनसंख्या नहीं बढ़ेगी तो रोजगार के अवसर मिलेंगे युवाओं को, है ना।
ठीक बात
और ये जो जो लड़कियां जो जान दे रही हैं, ये जो इस टाइप के जो लव इन रिलेशन में जो चल रहा है, ये सब खत्म हो जाएगा तो हमारे बच्चों के लिए बहुत अच्छी बात है ये। कम से कम सावधान रहेंगे इस चीज़ के।
है, सावधान रहेंगे। हमारे साथ एक युवा भी खड़े हुए हैं। यूसीसी से किस तरह से युवाओं को फायदा आपको दिख, दिखाई दे रहा है? तमाम प्रोविजन, तमाम नए कानून बनाए गए हैं, क्या लगता है आपको युवा भी फायदे में रहेगा?
देखो, युवा में सर, धामी सरकार का मैं धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने युवाओं के लिए सोचा है। युवाओं को इससे बेनिफिट ये मिलेगा, जब ज़्यादा शादियां नहीं हो पाएंगी तो कम बच्चे होंगे, और कम बच्चे होंगे तो उनकी एजुकेशन भी अच्छी होगी, और उनकी एजुकेशन अच्छी होगी तो उनको प्लेसमेंट, नौकरी, बिजनेस के अवसर ज़्यादा मिलेंगे। तो इससे जनसंख्या भी नियंत्रण में हमारी आ जाएगी। बस मेरा थोड़ा सा एडवाइस ये था, मुझे लगता है कि भविष्य में मोदी सरकार इसको भी करेगी कि जैसे दो बच्चों से ज़्यादा मैं नहीं चाहता, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम हो, दो बच्चों से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। ये कानून सब पे लागू होना चाहिए। अगर कोई करता है तो उसको वो वोटिंग का अधिकार उसका ख़त्म कर देना चाहिए और उसको और गवर्नमेंट की जो सब्सिडी की सुविधाएं हैं वो ख़त्म कर देनी चाहिए। तो अगर, अगर ऐसा हो जाता है, क्योंकि भारत के लिए एक बड़ा मुद्दा जनसंख्या भी है, तो जनसंख्या पे भी मोदी सरकार को सोचना चाहिए। पर जितना भी कर दिया लोग वाद विवाद जरूर करेंगे, इसमें कुछ लोग कहेंगे गलत है, कुछ लोग कहेंगे सही है। एक शुरुआत हो चुकी है और जैसे अभी आपके इस कार्यक्रम में चल रहा था कि महिलाओं की और भाइयों की लड़ाई मचेगी, ऐसा नहीं है। ये हरियाणा में पहले से ही राइट्स है। हरियाणा में महिला अपने भाई की प्रॉपर्टी पे बराबर राइट्स रखती है और आप जानकर हैरान होंगे कि 95% तक महिलाएं प्रॉपर्टी को क्लेम ही नहीं करती हैं और भाई महिला की जब तक वो प्रॉपर्टी उसके नाम नहीं आती हमेशा केयर भी करता रहता है। तो अगर ऐसा रहा तो यहाँ भी बहुत अच्छा उसका परिणाम देखने को मिलेगा। धन्यवाद।
इनका ये कहना है कि इसे आपसी सौहार्द बहुत अच्छा होगा और संबंध और प्रगाढ़ होंगे, ना कि आपस में टूटन होगी। एक बात की जा रही है कि यूसीसी के बाद संविधान में एक और कानून आना चाहिए आबादी को नियंत्रित करने के लिए। किस तरह से आबादी को नियंत्रित किया जाए और किस तरह का कानून महिलाएं चाह रही हैं?
महिलाओं का कानून तो ठीक ही है, ये जो भी वो है और उनके लिए जो भी कानून बनाए गए वो सब ठीक है।
जी, अच्छे कानून हैं। यहाँ पर एक बात उठी है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून भी आना चाहिए, उस पर आपका क्या कहना है?
जनसंख्या नियंत्रण कानून आना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे यहाँ जो है एक कितने सारे लोग जो हैं, कितनी फैमिलीज हैं जो दो दो तीन तीन चार चार बच्चे करते हैं और उन्हीं लोगों को राइट्स ज़्यादा मिलते हैं। जि, जिनके दो बच्चे हैं उनको कोई राइट्स नहीं है, उन लोगों को कोई राइट्स नहीं है। राइट्स हैं केवल जो तीन चार बच्चे कर लेते हैं। अगर दो बच्चे रहेंगे तो हमारी जनसंख्या जो है वो नियंत्रण रहेगी और लोगों को ज़्यादा लाभ मिलेगा उसका।
यूसीसी में एक कानून लाया गया है, लिव इन रिलेशन में यदि आप रह रहे हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। हमारे साथ यहाँ पर कुछ युवा हैं, उनकी शादी भी नहीं हुई है, हम उन्हीं से पहले बात करेंगे कि लिव इन रिलेशन पर कड़ी पाबंदी लगा दी। पाबंदी का मतलब है आप रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको एक कंफर्मेशन थाने में प्रशासन को सौंपना होगा कि आप लिव इन रिलेशन में रह रहे हैं।
सही है। पहले बात तो मैं धामी सरकार का इसका शुक्रिया अदा करता हूँ, ये कानून बनाया, ये उन्होंने अच्छा कानून बनाया कि लेवल रिलेशनशिप में नहीं रह- वहाँ पर रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए हमें, क्योंकि माता पिता को भी मैं तो मानता हूँ कि शादी के बाद ही रहना चाहिए साथ में, शादी से पहले नहीं रहना चाहिए।
इनसे सहमत हो? क्या कह रहे हैं ये? अधिकारों पे हनन तो नहीं कर रहे हैं इसी बात करके धामी सरकार?
ऐसा कुछ नहीं है, पर जो ये कह रहे हैं सही कह रहे हैं कि धामी सरकार ने ऐसा कार्य करके हम हम युवा लोगों का ही समर्थन किया है, क्योंकि ये सब चीज़ें तो सही नहीं है। जो भी हमारे मम्मी पापा हमारे लिए काम करे वही हमारे लिए सही है।
समर्थन कहाँ किया है? उन्होंने कहा कि खुल, अब तो बातें खुल जाएंगी अगर रहोगे। अभी तो लोग मान लो पढ़ने गए दिल्ली में, देहरादून पढ़ने आए, रहने लगे लिव इन रिलेशन में।
तुम्हारा क्या कहना है? हाँ?
जी सर बिल्कुल सही है सही है।
सही है। कैमरे में सही सही बोल रहे हो। हाँ? और अकेले में? चलिए हम चर्चा करना चाहेंगे। आ, ये लिव इन रिलेशन पर जो रजिस्ट्रेशन कर दिया गया है क्या कहेंगे आप?
नहीं, बहुत अच्छा किया, क्योंकि इसमें ना उनके माँ बाप को भी पता लगेगा कि हमारा बच्चा कहाँ है, किसके साथ रह रहा है। और दूसरा ये कि अन्य स्टेट में भी इनको लागू करना चाहिए ताकि जो बाहर से यहाँ पे रहते मतलब रहने आएंगे उनका भी रजिस्ट्रेशन प्रॉपर हो जाए। वो उसके लिए धामी सरकार का धन्यवाद करना चाहूँगा और मोदी सरकार का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा।
यहाँ की हम अगर जनता की बात करें तो वो ऑन कैमरे में तो ये बात कह ही रहे हैं कि फिलहाल रजिस्ट्रेशन ठीक है, अंदर क्या है वो बच्चे अब बच्चे जाने उनके बारे में। आपसे समझना चाहेंगे लिव इन रिलेशन पे। हाँ, आप कुछ कहना चाह रहे हैं, आप क्या कहेंगे?
धामी सरकार का शुक्रिया, बहुत अच्छा कानून पास किया। ये बहुत
क्यों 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 अच्छा, इसको अच्छा क्यों कहेंगे?
अच्छा कि उन्होंने बहुत अच्छे नियम निकाले जो बहुत पहले होने थे, जब चालू अब हुए, जो बहुत पहले चालू होना था ये कानून, वो अब चालू किया उन्होंने। हम पर हाँ,
आ, आप इधर सामने आइए, आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं। जी
नहीं, हम तो बहुत खुश हैं कि धामी सरकार जो है UCC बिल लेके आई है और इसमें जो है करीब करीब सारे कानून अच्छे हैं।
सारे कानून अच्छे हैं। हम्म।
फिलहाल हमें यहाँ पर कोई ऐसा नहीं मिल रहा जो ये कहे नहीं गलती की गई, बहुत अच्छा किया गया। अब महिलाओं से समझना चाहेंगे, रजिस्ट्रेशन अनिवार्य कर दिया गया है, लिव इन रिलेशन भारत में भी दिनों दिन बढ़ता जा रहा था।
बिल्कुल बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं धामी सरकार और माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ कि उन्होंने इस चीज़ को लागू करा। अभी उत्तराखंड में हुआ है, आगे अब मैं चाहूँगी कि और भी स्टेट्स में हो। एक तो ये है कि हमारे बच्चे भी सिक्योर होते हैं इन चीज़ों को लेके, क्योंकि पेरेंट्स को पता चलेगा कि हमारा बच्चा कहाँ रह रहा है, किसके साथ रह रहा है। एक तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही बहुत ही अच्छा इन्होंने काम किया है। लिव इन रिलेशनशिप आजकल सब बच्चे साथ पढ़ते हैं, किसी को कोई इश्यूज नहीं है, बट लिव इन में अगर रह रहे हैं तो उनको रिस्पॉन्सिबिलिटीज निभानी चाहिए, जो आज का आज का यूथ नहीं निभा रहा, इसलिए वो लिव इन का नाम दे रहा है। अगर लिव इन में रह रहे हैं, रजिस्ट्रेशन कंपल्शन है, बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही अच्छा कदम उठाया है हमारी धामी सरकार ने। इसके लिए तो मैं जानती हूँ कि सभी सभी तहे दिल सब पेरेंट्स की।
जी आ, आप आपका ये कहना है कि इससे बच्चे सिक्योर भी होंगे, आपका क्या कहना है?
जी जी सर, ये बहुत अच्छा फैसला है, होना भी चाहिए। इससे ये पता भी चल जाता है कि बच्चे कहाँ हैं, मतलब और माँ बाप को भी दिक्कत नहीं होगी। बहुत अच्छा।
चोरी छुपे जो अब तक लिव इन रिलेशन चल रहा था उस पर ब्रेक लगेगी, उस पर कहीं ना कहीं रोकथाम होगी, तो उससे तमाम सिक्योरिटी रीजन भी बताए जा रहे हैं। आपसे समझना चाहेंगे इसको।
सरकार ने अच्छा कानून बनाया, जो भेदभाव होता वो नहीं होता, वो नहीं है। आगे आने वाली पीढ़ी के लिए ठीक है, क्योंकि जो पिछली पीढ़ी थी उनके लिए तो थोड़ी दिक्कत है, जो आने वाली पीढ़ी है उनके लिए ठीक है।
नई पीढ़ी के लिए तमाम तरह से इसको जायज और सही बता रहे हैं इस पर। लेकिन एक चीज़ और है, लिव इन रिलेशन में एक सरकार ने यूसीसी में और प्रोविजन किया हुआ है कि इस बीच यदि कोई बच्चा आता है और वो पैदा होता है तो उसको माँ बाप का नाम देना पड़ेगा। ऐसे में किस तरह के नई असामाजिक चीज़ें हो सकती हैं, कुछ ऐसी चीज़ें होंगी कि एबॉर्शन ज़्यादा केसेस बढ़ेंगे, इसकी भी तो शंकाएं होंगी ना।
देखो एबॉर्शन तो एबॉर्शन तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे फिर। ये ये चीज़ तो होगी होगी। और जो हॉस्पिटल ये एबॉर्शन करते हैं उनके ऊपर भी कानून सख्त लाना चाहिए, सख्त लाना चाहिए कानून की ऐसा ना हो, कोई भी हो जो भी हो, मतलब माँ बाप को पता तो होना चाहिए ना क्या हो रहा है हमारे बच्चों के साथ।
इसी के अंदर में लाना पड़ेगा उनको, लानी पड़ेंगी।
पहले पता ही नहीं था कहाँ बच्चे रह रहे हैं, कोई पता नहीं ये किसके साथ रह रहे हैं, कोई पता नहीं। अब पता तो रजिस्ट्रेशन होगी तो माँ बाप को भी तो खबर होगी रजिस्ट्रेशन हुई है।
ठीक बात है। आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो यही कहना चाहूँगा कि ये बड़ा अच्छा कदम है और रजिस्ट्रेशन को आप सिर्फ रजिस्ट्रेशन ना माने, इसके तहत बच्चों में जिम्मेदारी डालने का ये एक प्रिय एक शुरुआत है।
एक शुरुआत है,
जैसे ही आदमी बनता है तो बनने के बाद उसको जिम्मेदारियों का एहसास होने लगता है। हो सकता है कि वो रिलेशनशिप को फिर शादी में ही कन्वर्ट करने के प्रयास में लग जाएं, क्योंकि उनके पास बच्चों का दबाव भी होगा, माता पिता का दबाव भी होगा, सामाजिक दबाव भी होगा और कानून का भी शिकंजा उनके ऊपर रहेगा।
कानून का भी शिकंजा रहेगा। आपका क्या कहना है?
देखिए ऐसा है ना, जो लिव इन रिलेशनशिप की बात हो रही है, 99% मैं कहूँगा, परसेंटेज की भी बात रख रहा हूँ, वो फेल है। क्योंकि थोड़ा सा उत्साह में बच्चे, क्योंकि युवा होते हैं, 21-22 साल के हैं, 18 साल के हैं, उनको इतना अनुभव नहीं होता कि आगे क्या होगा। वो दोस्ती दोस्ती के चक्कर में आगे अपना भविष्य खराब करते हैं और उन माँ बाप के ऊपर बहुत मतलब दुख होता है उनके, जिनके बच्चे इस तरीके के रिलेशनशिप में रहते हैं, तो उनके लिए उनके लिए तो बहुत बड़ी है। और दूसरी बात यह है, मैं आपको बता दूं, ये जो कानून आया यूसीसी, सिर्फ आप एक पार्ट को मत देखिए, इससे क्या है ना, जो मुस्लिम महिलाएं हमारी बहनें हैं, हमारी बेटियां हैं, उनको पूरा अधिकार मिलेगा। जैसे हमारी हिंदू बहनों को अधिकार है, वैसे ही अधिकार उनको भी मिलेगा। तो आने वाले समय में जो ये कानून है ना, वो पूरे देश में लागू होना चाहिए। ये तो उत्तराखंड सरकार ने जो पहल की है ना, ये ऐतिहासिक पहल है, और इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
कुछ और प्रोविजंस किए गए हैं जिसमें मुस्लिम महिलाओं का साथ जो एक तरह से कुप्रथा चली आ रही थी, इद्दत और हलाला, ये कंपलसरी था यदि आप तलाक दे रहे हैं तो। कुरान की बात कहकर के इस तरह से कट्टरपंथी जबरदस्ती महिलाओं पर थोपते थे, वो उस पर भी रोक लगा दी गई, हलाला नहीं करना कर सकते हैं आप। आपको अगर शादी करनी है तलाक के बाद तो फिर हलाला जैसी कुप्रथा खत्म होगी, इद्दत जैसी प्रथाएं समाप्त होंगी।
बहुत बड़ी बात है कि जिस प्रकार से हलाला पर रोक लगाकर इस प्रदेश की मुस्लिम बहनें त्रस्त थी, मैंने अपनी आंखों से और अपने कानों से सुना है। अभी हाल में एक मैं, मैं नाम नहीं खोल पाऊंगा, मेरे सामने एक केस आया था हलाला का। उसने अचानक से गुस्से में अपनी पत्नी को तलाक दिया और मेरे पास रो रहा था कि भाई साहब ऐसी स्थिति हो गई हलाला की। बताइए कितना पॉजिटिव और उन मुस्लिम बहनों के लिए ये जो विधेयक आया निकलकर, यह मील का पत्थर मुस्लिम बहनों के लिए साबित होने वाला है। जो हलाला पे रोक लगाने के लिए जो स्टेप हुई है, मुझे लगता है कि आज इस प्रदेश की जो मुस्लिम बहनें हैं बहुत खुश होंगी और जो हमारी बहनें भी हैं वो भी देखेंगी कि वाकई में पॉजिटिव एक विजन इस कैबिनेट ने पास किया है। हम आभार पुनः व्यक्त करेंगे इस देवभूमि उत्तराखंड सरकार का।
ट्रिपल तलाक के बाद एक ये बहुत बड़ा और महत्वपूर्ण कदम है कि यूसीसी में उत्तराखंड सरकार ने हलाला और इद्दत जैसे कुप्रथा को समाप्त करने का काम शुरू किया हुआ है। आपका क्या कहना है इस पर?
हलाला तो खैर नहीं होना चाहिए था, ये तो बहुत ही गलत था और जो गवर्नमेंट ने किया है वो सही किया है, ये कानून बिल्कुल सही है और इस पर रोक लगेगी। अब गवर्नमेंट जो ये मुसलमानों में था कि शादी तलाक दे दिया और फिर हलाला हो गया, हाँ तो उस पर अब रोक लग जाएगी।
एक कुप्रथा समाप्त होगी, सही दिशा की ओर महिलाओं को स्थिति सुधरेगी, मुसलमान महिलाओं।
कानून से हम ये कहते हैं मुस्लिम जो महिलाएं जो हमारे साथ के हैं वो सिक्योर हुए, उनकी लाइफ भी सिक्योर हुई है। हाँ, उनको तो इस बात को लेके मुझे लगता है हमें जो खुशी है इससे दुगनी तिगनी खुशी तो उन लोगों को है जो मुस्लिम लेडीज़ हैं, जो मुस्लिम लोग हैं, कि भाई अब अब हम फ्री हैं, थोड़ा सा सरकार पे विश्वास कर सकते हैं, इतनी इजीली अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से सामने वाला नहीं भाग सकता। अब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्योंकि अब वो पहले जैसा नहीं रहा, अब वो जा केस कर सकते हैं, या जैसे पहले उनको हलाला करके बेचारी अंदर दबी रहती थी, कुछ बात नहीं बोल पाती थी, अब वो लोग कोर्ट में जा सकते हैं और मतलब थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझेंगे जो उनके साथ वाले हैं।
ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है। तमाम तरह की मानसिक और शारीरिक प्रताड़नाओं से मुक्ति मुक्ति मिलेगी, मुक्ति मिलेगी।
बिल्कुल बिल्कुल इतनी इजीली नहीं हो पाएगा। बिल्कुल बिल्कुल।
अब कोई कबीलाई में हम लोग कबीला में नहीं रहते हैं कि इस तरह की कुप्रथाएं थोपी जाएं और उनको बर्दाश्त किया जाए, अब वो बर्दाश्त नहीं होंगी। और ये जो यूसीसी में प्रोविजन किया गया वाकई में काबिल तारीफ है और इसके लिए उत्तराखंड सरकार की तारीफ होनी भी चाहिए। कोई भी कुप्रथा हो, चाहे बाल विवाह हो, चाहे सती प्रथा हो, धीमे धीमे कुप्रथाएं समाप्त हो रही हैं, उस दिशा में बढ़ाया गया ये ऐतिहासिक कदम है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं यूसीसी पर जो प्रोविजन किया गया है कि यदि हम किसी को गोद लेते हैं तो उसमें अब मुस्लिम महिलाओं को भी यह अधिकार दिया गया है कि वह बच्चा गोद ले सकती हैं और बच्चा गोद लेने के तमाम नए कानून बनाए गए हैं जिसके तहत जिस बच्चे को गोद लेंगे उसमें पूरी जिम्मेदारी उस गार्जियन की होगी और उसको निभाना होगा। नए प्रोविजन के साथ उत्तराधिकार कानून बनाया गया है, साथ में गोद लेने की को भी काफ़ी सख्त किया गया है। मतलब उस अंदाज में आप नहीं ले सकते कि अनाथालय गए और गोद लेके आए और बच्चे को चपरासी बनाए हैं, वहाँ पर नौकर बना के रखे हुए।
देखिए, कानून पास होने से तो बहुत बढ़िया हो गया ना। जिन बच्चों को गोद लिया जाएगा उनको कई बार उनका शोषण भी होता था, शोषण भी होता था, अब शोषण नहीं हो सकता उन बच्चों का। भी मुस्लिमों में भी ले, ले सकते हैं गोद में, गोद ले सकते हैं, तो उनका भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी ना, माँ बाप की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। और कानून उसमें अगर कोई करता है, शोषण करता है, तो कानून साथ दे, देगा उनका, बच्चों का।
बिल्कुल ठीक बात है। अब गोद लेने में एक गार्जियन, एक माँ बाप की तरह रहना होगा उस कपल को जो बच्चों को गोद लेगा, और खासतौर पर मुस्लिम महिलाओं को अधिकार दिया गया जो कि पहले नहीं था।
हाँ, ये बहुत अच्छी बात है, इससे बहुत सैकड़ों लाखों बच्चों का भविष्य उत्तराखंड में संवरेगा। मैं इसको पॉजिटिव वे में सोचता हूँ। देखिए, कानून तो कड़े किए गए हैं, कानून कड़े किए गए तो बच्चों की केयर भी अच्छे से होगी और उनकी एजुकेशन भी अच्छे से होगी। और अगर भारत पढ़ लिख गया और जो बच्चे अनाथ हैं अब वो अनाथ नहीं रहेंगे मेरे हिसाब से। अगर ये उत्तराखंड सरकार ने किया तो बहुत अच्छा कदम है, इसकी सराहना हमें करनी चाहिए, बहुत अच्छा कदम है ये मेरे हिसाब से।
इसमें कहीं ना कहीं फिर मुस्लिम महिलाओं को एक बड़ा अधिकार दिया गया। मुस्लिम महिलाएं सीधे अभी तक बच्चों को गोद नहीं ले सकती थी। ये एक बड़ी बात है, प्रोविजन किया गया है जिसमें तय बात है कि एक अच्छी बात है और इसका फायदा तमाम उन लोगों को मिलेगा जिनको अभी तक नहीं मिल पा रहा था। आप कुछ कहना चाह रहे थे? जी
देखिए, ऐसा है ना, अनुच्छेद 44 में पहले से ही अधिकार था। ये सरकारों को, पहले की जो सरकारें थी उनको भी चाहिए था कि इस तरीके का कानून पहले से बनना चाहिए था, मगर धामी सरकार ने जो पहल करी है ना, उससे देखिए सब में एक समानता आएगी, एक समानता सोच होगी। और चाहे मुस्लिम हो, चाहे हिंदू हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, सबके लिए भारत का कानून है और एक कानून है, एक होना चाहिए। जो लागू किया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद धामी सरकार का।
एक और प्रोविजन बहुत अच्छा किया गया है यूसीसी में, उसमें ये कहा गया है कि यदि कोई नाजायज़ बच्चा होता है तो उसको वो सारे अधिकार होंगे, ये प्रूफ होने के बाद कि ये बच्चा फला फला का है, तो जैसे जायज़ बच्चे होते हैं वो सारे अधिकार नाजायज़ बच्चों को भी मिलेंगे। ये एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक कदम है। आप क्या कहना चाहेंगे?
बहुत अच्छा विजन है। अगर डीएनए टेस्ट के बाद पता लगता है कि ये बच्चा इसका है तो नहीं नहीं, मैं एक बात कर रहा हूँ, मैं एक बात कर रहा हूँ, नहीं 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 नहीं, मैं कह रहा हूँ कि नहीं नहीं, मेरा मेरा जो मानना है कि डीएनए टेस्ट के बाद पता लगता है कि ये पर्सन इन्वॉल्व है, तो भैया उसको, उस बच्चे को तो अधिकार मिलना चाहिए।
आप उधर हाथ उठा रहे हैं, वो सामने को कर रहे हैं।
तो गवर्नमेंट आज तक कहाँ सोई थी? वही बात दोबारा रिपीट हो रही है। उन्नीस सौ बावन से लेकर अब तक पिचहत्तर साल यहाँ के इस देश के लोकसभा हो, राज्यसभा हो, ये तमाम मेंबर सोए हुए थे क्या? आज ये बार बार रिपीट करना पड़ रहा, ये पॉजिटिव विजन की सरकार आई है, इन्हें एक एक पहलुओं को छूते हुए, आम आदमी के परेशानियों को इस बिल में इकट्ठा करते हुए और लोगों के हक हकूक की बात कर रही है, तो ये बहुत अच्छी बात।
अच्छा कदम, बहुत अच्छा कदम है कि अब नाजायज कोई नहीं होगा, नाजायज संबंध होते हैं, नाजायज औलाद नहीं होती। जी
जी यही कह रहे हैं कि नाजायज़ बच्चे ज़्यादा होते थे तो ये नहीं होने चाहिए और अगर वो हैं तो उनको उनका हक मिलना चाहिए।
हक मिलना चाहिए। आप हैं इनसे सहमत?
हाँ हाँ बिल्कुल, नाजायज़ बच्चों को तो उनका हक मिलना ही चाहिए। और एक चीज़ और भी है, जैसे गवर्नमेंट हमारी जो है प्रावधान कोई भी लाती है तो वो जो ज़रूरी होते हैं उन लोगों को वो चीज़ें नहीं मिल पाती हैं।
जो जो जरूरतमंद होते हैं।
बहुत हाँ, उनको नहीं मिल पाती हैं, जो ज़्यादा नीडी होते हैं उन लोगों को वो चीज़ें नहीं मिलती हैं, उन तक तो वो पहुंच ही नहीं पाती हैं। उन बेचारों को कहा जाता है, इतने चक्कर कटवाए जाते हैं और ये लाओ और वो लाओ करके उनको बहुत दुखी किया जाता है। तो इस तरीके की चीज़ें भी नहीं होनी चाहिए।
हाँ, अब ये कानून जब बन गया है तो अब इस तरह के चक्कर बहुत नहीं लगाने पड़ेंगे जो क्लेम करते थे संपत्ति पर इससे पहले, चीज़ें आसान हो जाएंगी और इस तरह से नाजायज़ सब रिश्ते भी खत्म होंगे। जी, क्या कहेंगे आप?
क्या कहना चाहेंगे हम, क्या बोले? <laughs> मुझे बोलना नहीं आता।
<laughs> आ, आपके मन में जो हो वो बोलिए कि हाँ, समाज में इस तरह के नाजायज रिश्ते खत्म होने चाहिए। जी
बिल्कुल बिल्कुल, नाजायज रिश्ते तो खत्म हो, ये नाजायज जैसा शब्द ही नहीं रह जाएगा ना आगे। आप ये देखिए कि वो, वो जायज हो जाएगा, नाजायज़ क्यों था?
हाँ, वो भी जायज हो जाएगा।
क्योंकि कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उठा रहा था तो नाजायज़ कहला रहा था। अब नाजायज़ जैसा शब्द ही इस डिक्शनरी से ख़त्म हो जाएगा जो मोदी सरकार ने ये मुहिम चलाई है। और उम्मीद है आगे भी अच्छी अच्छी चलेगी। मोदी जी ने तो बहुत अच्छे अच्छे रास्ते दिखाए हैं हमें और बहुत ही ज़्यादा संतुष्ट है हम।
मोदी जी ने तैंतीस परसेंट आरक्षण के देने की भी बात कह दी है, वो भी चालू हो जाएगा। अब तो बोलिए, आप नेता भी बन सकती हैं, विधानसभा लोकसभा भी पहुंच सकती हैं, ये कैसा है?
ये ठीक है, हमारे वैसे तो ठीक है ये नाजायज़ बच्चों को मिलना चाहिए उनका अधिकार, चाहे वो जैसे उसमें भी हो।
महिलाओं को सबसे ज़्यादा अधिकार दिए गए हैं। इससे पहले लोकसभा में भी तैंतीस परसेंट आरक्षण की बात कही गई और अभी UCC Bill में भी महिलाएं सबसे ज़्यादा खुश भी हैं। इनसे जब हम बात कर रहे हैं तो ये बार बार हंस भी रही हैं, मुस्कुरा भी रही हैं और अपने अधिकारों को पाने के बाद इतरा भी रही हैं। जो सामने जेंट्स खड़े हुए हैं उनके चेहरे में उतनी मुस्कुराहट नहीं है, हैं खुश हैं, अधिकार दिए गए अच्छी बात है, लेकिन ज़्यादा खुशी इस पाले में है, इस तरफ ज़्यादा खुश हैं लोग। हाँ, और <laughs> ये देखिए कितने खुश हैं। UCC का स्वागत बहुत अच्छे अंदाज में उत्तराखंड में किया जा रहा है। ये नज़ारा तो हमने आपको दिखाया है एक पॉकेट का, एक जगह का, लेकिन कमोबेश ये नज़ारा पूरे उत्तराखंड का है जहां लोग बहुत खुश हैं। कुछ लोग कैमरे में आकर के बोल रहे हैं और कुछ लोग कैमरे के पीछे से भी कह रहे हैं, खासतौर से अल्पसंख्यक महिलाएं, कि ये कदम वाकई में सराहनीय है। ये थी हमारी खास पेशकश UCC पर सीधे उत्तराखंड से। आप कहीं मत जाइए, बने रहिए Bharat Express पर। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।